हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. जैसा कि हम सभी को पता है कि फरवरी 2022 से रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हो जाता है, तब से लेके अब तक बहुत सारे अप एंड डाउन देखने को मिले। जब ये वॉर शुरू हुआ था तब ऐसा लग रहा था जैसे कि यूक्रेन रशिया के ऊपर भारी पड़ रहा, लेकिन उस वक्त भी बहुत सारे ऐसे एनालिस्ट थे या डिफेंस एक्सपर्ट्स थे जिनका ये मानना था कि व्लादिमीर Putin बहुत ही जानबूझ के इस वॉर को लंबा खींचना चाहते हैं ताकि यूक्रेन के जो आर्मी है वो एग्जॉस्ट हो जाए और खास करके जितने भी देश जो यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं वो समय के साथ अपना सपोर्ट को कम कर दे और बहुत हद तक ये देखने को भी मिला है। इसी बीच एक चीज जो हर वक्त ऑन एंड ऑफ तरीके से चलता रहा वो ये था कि किसी भी तरीके से रशिया के साथ ये बातचीत किया जाए कि इस वॉर को रोक दिया जाए। कहने का मतलब है कि एक negotiation process on and off तरीके से रेगुलर चलता हुआ आ रहा था। वहीं अगर हम आज की बात करें तो ऑलमोस्ट ये हम कह सकते हैं कि 90 से लेकर 95% ये वॉर रशिया जीतने वाला है। ये बस महज कुछ दिनों की ही बात है, क्योंकि अब ऐसा लग नहीं रहा कि यूक्रेन के पास वो दमखम बचा है जिस दमखम से वो रशिया को हरा सके। इसी बीच अगर आप इस मैप को बहुत ही क्लोजली मॉनिटर करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये सारे एरियाज आज के डेट में रशिया के कंट्रोल में है और ये सारे एरियाज जो थे वो यूक्रेन का कॉमर्शियल कैपिटल थे और यहाँ से यूक्रेन अपने इकोनॉमी का बहुत बड़ा हिस्सा जनरेट करता था। तो कहने का मतलब है कि वो सारे एरियाज जहाँ से यूक्रेन अच्छे खासे रेवेन्यू जनरेट करता था वो आज के डेट में आ चुका है रशिया के पास। और उसके बाद वॉर में जाना या वॉर करने से कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उस वॉर डैमेज से अपने आप को सक्सेसफुली निकाल लेना। यूक्रेन को आज इतना ज्यादा वॉर डैमेज हो गया है कि उस वॉर डैमेज से यूक्रेन कब तक निकलेगा इसके बारे में कोई सटीक जानकारी नहीं है और शायद कहना भी गलत होगा। उसके बाद जिस तरीके से यूक्रेन को अभी भी सपोर्ट किया जा रहा है यूएस या बहुत हद तक सारे के सारे यूरोपियन यूनियन देशों के द्वारा, ये सिर्फ और सिर्फ यूक्रेन को अपने प्रॉक्सी की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है रशिया के खिलाफ। वहीं अगर बात किया जाए व्लादिमीर Putin का तो ये मल्टीपल सिग्नल्स दे दिए हैं कि रशिया भी चाहता है कि अब ये वॉर को खत्म कर दिया जाए, क्योंकि रशिया एक काफी एडवांटेजियस पोजीशन में है। तो कोई भी देश अगर कोई एरिया जीत जाता है और उस वॉर में अगर उसका पोजीशन स्ट्रांग रहता है तो वो ये कभी नहीं चाहता है कि जो एरिया वो ऑक्यूपाई किया है उसको वो दे दे। साथ में वो ये भी चाहता है कि वो वॉर उस वक्त रोका जाए जिस वक्त वो देश का पोजीशन स्ट्रांग है। तो हम कह सकते हैं कि अभी जो रशिया यूक्रेन का वॉर है इसमें व्लादिमीर Putin का जो पोजीशन है वो काफी स्ट्रांग है। और उससे भी बड़ी बात यह है कि वो सारे देश जो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे, ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि 90 से लेकर 95% कंट्रीज जो हैं वो आज भी रशिया के साथ बिजनेस कर रहे हैं, चाहे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। वहीं पे अगर हम Reuters की माने तो व्लादिमीर Putin ये चाहते हैं कि इस वॉर को रोक दिया जाए, लेकिन उनके शर्तों पे। और उसके साथ किसी भी तरीके से अगर यूक्रेन इस वॉर को कंटिन्यू करना चाहता है या West उसको सपोर्ट करेगा तो उस कंडीशन में भी व्लादिमीर Putin अपने आप को सरेंडर या इस वॉर को रोकना नहीं चाहेंगे। कहने का मतलब है कि रशिया के पास आज के डेट में इतनी पर्याप्त पैसे और वेपन्स है जहां पे वो अनदर एक साल तक इस वॉर को लड़ सकते हैं।
लेकिन वहीं अगर बात किया जाए यूक्रेन के बारे में तो यूक्रेन आज के डेट में इतना ज़्यादा इन डेट हो चुका है कि अगर आप सिंपली जाके आप गूगल में सर्च करेंगे कि करेंगे कि आईएमएफ के टॉप थ्री देशों में सबसे अधिक लोन कौन ले रखा है तो आपको मालूम पड़ेगा उसमें एक यूक्रेन भी है, उसके बाद अर्जेंटीना और इजिप्ट है। तो आप लोन ले रहे हैं, लेकिन उस लोन को रीपे करने के लिए आपके पास कोई ऐसा प्लान नहीं है। Reuters कुछ उन ऑफिशियल्स का इंटरव्यू या कह ले उनसे कॉन्टैक्ट साधे हैं जिन लोगों ने काफी क्लोज तरीके से व्लादिमीर Putin के साथ काम किया है, तो उनका भी यही कहना है कि व्लादिमीर Putin भी चाहते हैं कि इस वॉर को रोक दिया जाए, लेकिन उनके शर्तों पे। वहीं पे अगर बात किया जाए यूरोप के एक और देश जिसका नाम बेल्जियम है और ये खुद भी यूरोपियन यूनियन का एक मेंबर देश है, इसके प्राइम मिनिस्टर अलेक्जेंडर डी क्रो ये रिसेंटली मिलते हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से, जहां पे ये प्रॉमिस करते हैं कि ये यूक्रेन को एफ सिक्सटीन फाइटर जेट देंगे। तो आप इस चीज को एक बहुत ही प्रैक्टिकल तौर पे समझें कि अगर आप एक फ्रंट लाइन सोल्जर रहते हैं और अगर आप वॉर में पार्टिसिपेट करते हैं तो जो सबसे पहला बुलेट होगा वो चांसेस है कि आपको हिट करे, ना कि उसको जो आपसे 100 किलोमीटर दूर बैठा हुआ है। तो एग्जैक्टली आज के डेट में यूक्रेन वॉर में है, ना कि बेल्जियम। वहीं पे अगर बात किया जाए कि बेल्जियम कितने फाइटर जेट देना चाहता है यूक्रेन को, तो वो ऑलमोस्ट 30 एयरक्राफ्ट देना चाहता है जो कि एफ सिक्सटीन फाइटर जेट है। और by the way F sixteen fighter jet को चलाना या मेंटेन करना या इसके केपेबल पायलट्स को क्रिएट करना, बनाना, ये अपने आप में काफी कॉस्टली अफेयर होता है। तो यहां से भी हम क्लियरली देख सकते हैं कि किस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज वो सारे पैतरे को आजमा रहे हैं जहां पे वो ये चाहते हैं कि यूक्रेन कॉन्टिन्यूअसली वॉर में रहे, लेकिन वो किसी भी तरीके से ये नहीं चाहते हैं कि यूक्रेन इस वॉर को खत्म करे या एटलीस्ट खत्म करने के लिए स्टेप्स बढ़ाए। वहीं पे अगर बात किया जाए वॉर का, तो वॉर में अगर यूएस का पार्टिसिपेशन ना हो तो वो इनफैक्ट वॉर कहलाएगा ही नहीं। जैसा कि हम सभी को पता है कि एफ सिक्सटीन यूएस का फाइटर जेट है, तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं किस तरीके से डायरेक्टली और इनडायरेक्ट तरीके से यूएस इस वॉर में पार्टिसिपेट किया है, जहां पे सिंगल हैंडेडली ये बताया जा रहा है कि रशिया एक एग्रेसर है। उसके बाद अगर हम कभी भी इतिहास पढ़ेंगे तो हमें मालूम पड़ेगा कि जिस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए पूरे के पूरे दुनिया को वो वॉर में झोंकने को तैयार होते हैं, और यहाँ पे भी हम वही देख सकते हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम अगर यूरोप का होता है तो उसको इस तरीके से दिखाया जाता है जैसे कि वो प्रॉब्लम ना कि सिर्फ यूरोप का है बल्कि पूरे विश्व का है। वहीं पे अगर कोई और प्रॉब्लम दुनिया के किसी और हिस्से में होता है तो उसे बहुत ही इंडिविजुअल तरीके से देखा जाता है। यहाँ पे भी बेल्जियम के प्राइम मिनिस्टर अलेक्जेंडर का ये कहना होता है कि कंप्लीट तरीके से बेल्जियम और यूरोपियन यूनियन यूक्रेन के साथ खड़ा है और ये उनके लिए बेहद जरूरी है कि वो यूक्रेन को सपोर्ट करे ताकि यूरोपियन इंटरेस्ट और उसके वैल्यूज को बचाया जा सके। अगर आप बात करें यूरोपियन यूनियन के इंटरेस्ट का, तो इनका इंटरेस्ट बस यही है कि किसी भी तरीके से दुनिया में वॉर चलता रहे और उस वॉर के कारण ये अपने बिजनेस को जनरेट करते रहें, हथियार बेचते रहें और किसी भी तरीके से इस पूरे दुनिया में अपने सुप्रीमेसी को स्टैब्लिश करके रखें। और साथ में एक जो सबसे बड़ा रियलिटी निकल के आया वो ये निकल के आया है कि भले इन सब आर्टिकल्स को पढ़ के हमें ये लगता है कि यूक्रेन को बढ़ चढ़कर सपोर्ट किया जा रहा है यूरोपियन यूनियन के द्वारा या यूएस के द्वारा, लेकिन अनाउंसमेंट करने के बाद जो अनाउंस किया जाता है वो सारे एड यूक्रेन तक पहुंचते पहुंचते काफी वक्त निकल जा रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि एक अनाउंसमेंट करना अलग होता है और उस चीज को डिलीवर करना अलग होता है। तो अनाउंसमेंट से लेकर डिलीवर के बीच में काफी लंबा गैप हो जाता है और उस गैप में काफी अच्छा मौका मिल जा रहा है व्लादिमीर पुतिन या, या स्पेसिफिकली रशिया को यूक्रेन के ऊपर एडवांटेज क्रिएट करने का। और साथ में जब से इसराइल और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ है तब से पूरे दुनिया का जो इंटरेस्ट है वो इसराइल हमास की तरफ मुड़ गया है, जिसका खामियाजा यूक्रेन को भरना पड़ रहा। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि वॉर कभी भी ऑप्शन नहीं होता है, हर वक्त ऑप्शन जो होता है वो डायलॉग और डिप्लोमेसी ही होता है। आज के डेट में अप्रॉक्सीमेटली 20% जो एरिया है वो यूक्रेन लूज कर चुका है और जैसे जैसे ये वॉर आगे बढ़ेगा वैसे वैसे यूक्रेन और भी इस वॉर को लूज करेगा और अल्टीमेटली उसे अब वेपन सरेंडर करने ही पड़ेंगे रशिया के सामने। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.